हेलो दोस्तों, आप सभी का दिल से स्वागत है इस चैनल पर और आज मैं लेकर आया हूँ Berserk he who hunts dragon और आज हम कंटिन्यू करेंगे इक्लिप्स इवेंट की जस्ट बात की स्टोरी। इस अमेजिंग manga को लिखा है kentaro muira ने। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल की Playlist में जाकर आप berserk के वीडियोस को देख सकते हैं, जिसका लिंक ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन पर है, वरना कहानी आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगी। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और वीडियो को लाइक करें अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आए तो। manga की शुरुआत Berserk the golden age third the advent के लास्ट से होता है, जहां गट भागते हुए मैदान तक पहुंच चुका है और उसे अंधेरे से इविल स्पिरिट उसकी तरफ देख रहे हैं। गट का ब्रांड तभी बहने लगता है और गट को समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर हो क्या रहा है। तभी पीछे स्कल नाइट आ जाते हैं और गट से कहते हैं कि यही अब तुम्हारी दुनिया है, अब तुम जिंदगी और मौत के बीच का पहलू हो। गट को याद आता है कि वो स्कल नाइट से पहले कब मिला था और तभी अंधेरे से इविल स्पिरिट तेजी से गट की तरफ बढ़ती है और स्कल नाइट तुरंत गट को अपनी तलवार देते हैं लड़ने के लिए। स्कल नाइट की तलवार कोई आम तलवार नहीं है और गट स्पिरिट को देखते ही उन पर उस तलवार से हमला कर देता है। स्कल नाइट की तलवार से वो स्पिरिट कट जाते हैं और गट को एहसास होता है कि जैसे उसने पानी में तलवार चलाया है। स्कल नाइट बताते हैं कि ये इविल स्पिरिट मुर्दों की भटकती आत्माएं हैं जो जिंदगी की तलाश में तुम्हारी तरफ आकर्षित हो रही हैं, ब्रांड ऑफ सेक्रीफाइस की वजह से। गट उन स्पिरिट से लड़ ही रहा होता है कि इविल स्पिरिट गट का पैर पकड़कर उसके अंदर जाने की कोशिश करने लगती हैं, लेकिन गट किसी तरह खुद पर काबू पाकर उन्हें बाहर निकाल देता है। स्कल नाइट गट से कहते हैं कि खुद को मजबूत बनाओ, वरना मरते दम तक तुम इनसे डरोगे। तुम इन मुर्दों के लिए अंधेरे में जलती हुई मशाल की तरह हो और अब यही तुम्हारी हकीकत है जो हर ब्रांडेड की डेस्टिनी है, जिसमें तुम्हारे शरीर और खून की आखिरी बूंद को भी डार्कनेस के हवाले कर दिया गया है। गट स्कल नाइट के भाषण से परेशान हो जाता है क्योंकि उसे ऑफरिंग, सेक्रीफाइस, डेस्टिनी जैसी चीजों पर यकीन नहीं है। उसके लिए ये बस एक लड़ाई है जिसमें आखिर तक टिके रहने वाला ही जीतेगा। और इसके बाद गट इविल स्पिरिट से कहता है कि उन बास्टर्ड से मेरी तरफ से कहना कि मुझे चोट पहुंचाकर अच्छा नहीं किया, मुझे जिंदा छोड़ देना ही तुम्हारी मौत का कारण बनेगा। मैं हर एक को ढूंढ ढूंढ के मौत के घाट उतार दूंगा और मेरी तरफ से ये युद्ध की यलगार है। ये देख स्कल नाइट को रियलाइज होता है कि गट खुद के दम पर ही वहां टिका था। तभी वहां से सभी स्पिरिट चले जाते हैं और ये देख गट को समझ में नहीं आता। स्कल नाइट बताते हैं कि उन्हें दूसरी मशाल मिल गई है और गट समझ जाता है कि वो casca की बात कर रहे हैं और गट स्कल नाइट की तलवार से उन्हें ही घोड़े देने के लिए कहता है। स्कल नाइट गट की हिम्मत देख एक पल तो रुकते हैं, फिर उसे ही घोड़े पर खींच बताते हैं कि मैं तुम्हें दूसरी बार कैरी कर रहा हूं और वो दोनों तेजी से casca की तरफ बढ़ते हैं। गट के पूछने पर स्कल नाइट बताते हैं कि इवेंट के दिन उनकी ही वजह से गट और casca बाहर आए थे और उन्होंने ही गट और casca को उस पहाड़ की गुफा में छोड़ा था जहां कभी एल्फ्स रहा करते थे और उनके जाने के बाद आज भी वो जगह डार्कनेस से बचने के लिए बेहतरीन जगह है। स्कल नाइट कहते हैं कि गट की जान बचाने का असली कारण एल्फ डस्ट था, जो किस्मत से उस दिन रिकट के पास था। गट को अभी भी समझ में नहीं आ रहा है कि अगर वो जगह इतनी सुरक्षित है तो casca पर हमला क्यों हो रहा है। स्कल नाइट बताते हैं कि हो सकता है casca बाहर निकल गई हो और अगर उसे जिंदा रहना है तो रात में उसे उस जगह में ही रहना होगा। तभी स्कल नाइट casca को स्पॉट कर लेते हैं जो एक चोटी पर है। इससे पहले कि गट वहां casca तक पहुंच पाता, स्कल नाइट गट को रोक लेते हैं क्योंकि इविल स्पिरिट casca के आसपास सिर्फ घूम ही रहे हैं, ना कि उसे नुकसान पहुंचा रहे हो। लेकिन गट फिर भी casca तक पहुंच उसे संभालता है। casca का चेहरा पीला पड़ गया है और तभी उसके पेट में तेज दर्द होता है। इससे पहले कि गट कुछ समझ पाता, casca किसी चीज को डिलीवर करती है जो देखने में डीमन इन्फेंट की तरह है। इसे देख गट उसे कुचलने बढ़ता ही है कि casca उसे बचा लेती है क्योंकि वो casca का बच्चा है जो गॉड हैंड फेमटो यानी griffith के रेप के कारण हुआ है। स्कल नाइट कहते हैं कि इसे तुरंत मार दो वरना एक दिन ये तुम दोनों पर कहर बनकर बरसेगा। वहीं वो इन्फेंट एक बच्चे का आकार लेकर casca के ब्रांड तक पहुंच उसका खून पीने लगता है और ये देख गट उसे तुरंत casca से झटक लेता है। गट उसे अपने हाथों में मसलने वाला होता ही है कि casca अपने बच्चे को गट से छुड़ाने की बेतहाशा कोशिश करने लगती है और तभी सुबह हो जाती है। सूरज की किरणों के साथ स्पिरिट गायब होने लगते हैं और थोड़ी ही देर में वो डीमन इन्फेंट भी गायब हो जाता है, जिससे casca अपने बच्चे को खोने से परेशान होकर चिल्लाने लगती है। स्कल नाइट बताते हैं कि वो मरा नहीं है बल्कि दूसरी दुनिया में चला गया है और किसी दिन वापस अपने पेरेंट्स के पास लौटेगा। और रिकट को आता देख स्कल नाइट जाते हुए गट से कहते हैं कि हम दोबारा मिलेंगे अगर मुकद्दर ने चाहा तो। अगर तुम उन इनह्यूमंस का शिकार करना चाहते हो तो ब्रांड को फॉलो करो। वो इविल स्पिरिट को रिस्पॉन्ड करते हैं, लेकिन उनका शिकार करते हुए तुम भी अपने अंदर डार्कनेस लोगे और वो वहां से चले जाते हैं। वहीं दूर कहीं कुछ लोग रास्ते से गुजर रहे हैं कि अचानक ही उन्हें सड़क के बीचों बीच एक अजीब सा दिखने वाला आदमी मिलता है, जिसकी अजीब से बर्ताव की वजह से वो लोग अपना रास्ता नाप लेते हैं, लेकिन वो आदमी अलग है जो ब्रांड को सेंस कर सकता है। वहीं दूर पहाड़ों के पास गोडो अपने घर पर तलवार बना रहा है और उसकी एडॉप्टेड बेटी एरिका वहां से आर्सेनल की चाबी लेकर गोडो के बनाए तलवार रिकट को दिखा रही है। अगर आपको नहीं पता तो इक्लिप्स इवेंट के बाद जब रिकट को गट और casca की जान बचानी थी तब गोडो और एरिका ने उसकी हेल्प की थी और चूंकि अब रिकट के पास जाने की कोई और जगह नहीं है, गोडो उसे भी अपने साथ रख लेता है। एरिका बताती है कि गोडो बहुत ही फेमस और जीनियस आर्म्स मेकर है जो किसी भी तरह का हथियार बना सकता है। तभी रिकट की नजर वहां पड़े बहुत ही बड़े तलवार पर पड़ती है जिसका नाम ड्रैगन स्लेयर है और गोडो बताते हैं कि एक बार किंग ने ड्रैगन को मारने के लिए एक तलवार बनाने के लिए कहा और उस वक्त वो रॉयल्स के लिए खूबसूरत तलवार बनाते थे और उन्होंने किंग के आदेश अनुसार ड्रैगन स्लेयर बना दिया, जिसके बाद वो इन सबसे ऊब गए और कासल छोड़ यहाँ आ गए और एक यादगार के तौर पर उन्होंने ड्रैगन स्लेयर को अपने पास रखा है। अगर वाकई कोई ड्रैगन है तो ये तलवार उसे भी मार सकती है, लेकिन ड्रैगन स्लेयर की वजन की वजह से आज तक उसे कोई विल्ड नहीं कर पाया। चूंकि गट की लड़ाई के लिए उसे हथियार की जरूरत है, रिकट गोडो से गट के लिए आर्मर और हथियार बनाने के लिए कहता है। वहीं गट अपनी एक आंख और हाथ खोने के बाद लड़ाई के लिए खुद को तैयार कर रहा है और वो बहते हुए झरने से गिरती हुई मछली को काट अपने क्विक रिस्पॉन्स को चेक करता है। गट रिकट को बताता है कि अगले दिन से वो अपना सफर शुरू करेगा और उस रात वो खुद को और casca को गुफा में लॉक कर लेता है। गट और casca के रिलेशन पहले से कुछ बेहतर हुए हैं और उस दिन खाना खाते हुए casca खुद पर खाना गिरा देती है और casca को काबू में करते हुए गट से casca के कपड़े फट जाते हैं। गट अपने और casca के रिलेशन को कास्को को याद कराने की कोशिश करता ही है कि वो गट को धक्का देकर गुफा के दरवाजे पर भाग जाती है और वो पूरी रात बस चिल्लाती ही रहती है, जो गट के लिए किसी टॉर्चर से कम नहीं था। अगली सुबह गोडो के घर पर गट अपने आर्मर को रिकट की मदद से पहनता है और जूडो की याद में उसके हथियार रख लेता है, जिसका उपयोग खुद जूडो ने गट को सिखाया था। गट का पूरा आर्मर और कपड़े ब्लैक हैं, जो उसने डार्कनेस के क्रिएचर का शिकार करने के लिए पहना है। तभी एरिका गट से उसका लेफ्ट हैंड आगे बढ़ाने के लिए कहती है और उसे एक आर्टिफिशियल आर्म देती है जो खुद गोडो ने उसके लिए बनाई है। एरिका उस आर्टिफिशियल आर्म की खासियत बताने के लिए गट को एक पत्थर की तरफ निशाना कर मेटल पिन खींचने के लिए कहती है कि सामने गोडो आ जाते हैं और गट के जाने से पहले एज अ फेयरवेल गिफ्ट उसके लिए नई बनाई हुई तलवार देते हैं, जो काफी कुछ स्कल नाइट की तलवार की तरह है। गट को उस तलवार के टेस्ट करने पर पता चलता है कि वाकई गोडो का काम सराहनीय है। तभी गट का ब्रांड रिस्पॉन्ड करता है और वही अजीब सा आदमी ब्रांड को सेंस करता हुआ गोडो के घर तक पहुंच जाता है। गोडो के देखते ही गट कहता है कि वो उसका गेस्ट है और वो आदमी वहां इविल को सेंस करता हुआ आया है और वहीं casca का ब्रांड भी रिस्पॉन्ड कर रहा है। वो आदमी गोडो के गेट पर ही अपने अपोस्टल फॉर्म में तब्दील होकर पूरा दरवाजा ब्लॉक कर देता है, जिसे देखते ही कमरे में मौजूद गट को छोड़ सभी डर जाते हैं। लेकिन गट अपने अंदर की रेज को जगाने लगता है क्योंकि आज उसका लकी डे है, जो उसे उसका पहला शिकार खुद आया है। और अपनी रेज फॉर्म को जागृत कर वो तेजी से अपोस्टल के चेहरे पर हमला कर उसे दरवाजे से बाहर गिरा देता है। गट तलवार के रिस्पॉन्स से सेटिस्फाइड है। वो अपोस्टल इस हमले से भड़क कर फिर गट पर हमला करता है, लेकिन गट उसका हाथ काट देता है और अब उस स्वॉर्ड से वो उसे मार देगा। वहीं गोडो भी अच्छे से जानते हैं कि वो स्वॉर्ड उन्होंने ह्यूमंस को मारने के लिए बनाया है और गट के अगले ही वार से अपोस्टल का सीना चीर देता है, लेकिन उसकी तलवार टूट जाती है। अपोस्टल अपने इंटेस्टाइन से गट को पकड़कर वापस कमरे के अंदर फेंक देता है और वो गट को मारने के लिए बढ़ता है। तभी रिकट गट को अपना आर्टिफिशियल हाथ अपोस्टल की तरफ कर पिन खींचने के लिए कहता है।
और गट के ऐसा करते ही अपोस्टल के मुंह में डायरेक्ट कैनन ब्लास्ट होता है। इस चौंकाने वाले अपग्रेड से गट खुश हो जाता है, लेकिन ज्यादा गन पाउडर यूज करने की वजह से कैनन के ब्लास्ट के धक्के से उसका शोल्डर डिसलोकेट हो जाता है। गट अपने शोल्डर जॉइंट को ठीक करने के लिए दीवार पर कंधा मारता ही है कि उसकी नजर ड्रैगन स्लेयर पर पड़ती है। वहीं अपोस्टल की आंखों में डर आ जाता है और एक तलवार उसको आधा काट देती है और इस वार से अपोस्टल बाहर फिर फेंका जाता है। गोडो, रिकेट और एरिका भी चौंक जाते हैं और अपोस्टल के उठते ही गट ड्रैगन स्लेयर लेकर कमरे से बाहर निकलता है और एक ही वार से अपोस्टल को मार देता है। गट ड्रैगन स्लेयर को देखकर खुश हो जाता है और वहीं गोडो को विश्वास नहीं होता कि कोई वाकई ड्रैगन स्लेयर को वील्ड कर सकता है। वहीं एरिका गट के इस रूप को देखकर डर जाती है और Guts who can kill dragon का नया रूप आता है। इन सब के खत्म होते ही गट सबको अपनी फाइनल बीडिंग देता है। वहीं रिकेट चाहता है कि गट ना जाए क्योंकि band of hawk खत्म हो चुका है, लेकिन गट कहता है कि लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है क्योंकि band of hawk के वो लोग अभी भी बचे हैं और रिकेट को casca का ख्याल रखने को कहता है क्योंकि वो band of hawk की लीडर है। वहीं गट band of hawk में कैप्टन ऑफ रेडर था और इसलिए वो दुश्मनों के खेमे में घुसकर उन्हें मारेगा और उसके अंदर का गुस्सा रेज उसे आगे बढ़ने के लिए उकसा रही है। और यहाँ पर Berserk he who hunts dragon का एंड होता है जो चैप्टर 92-94 तक का है। गोल्डन एज चैप्टर 1 टू 89 आप berserk की मूवी में देख ही चुके हैं और इसलिए हम manga का नया पार्ट कन्विक्शन आर्क को अगले वीडियो से शुरू करेंगे। तो दोस्तों, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि आप लोगों तक इस manga का प्रॉपर एक्सप्लेनेशन पहुंचा सकूं। ये एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इस तरह के वीडियो आपके एंटरटेनमेंट के लिए लाता ही रहता हूं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।